क्या ये मिराज है या फिर किसे ने चप्स ऐसे ही छोड़ दिये क्या या कोई लड़ाई हो रही है लगता तो यही है चलो इसे और दिल चेस्ट बनाए बहुत हुई लड़ाई लड़ क्यो लिजी लगता है मैं ये जंग जीत गई आउच वाह ये चप्स तू देखो क्या वहाँ तुम हो लिजी मैं ज़रा चिप्स उढ़ालू ये क्या हो रहा है वोव ये कैसी जगा है और ये आउटफेट्स चलो अपना काम शुरू करें तुम तो गई ये क्या है एक M&M कौन खाता है और तम्हारे इतना बड़ा क्यों है जल रही हो जितना ज़्यादा उतना बहतर जब तक के चॉकलेट नहीं इस जोटे से को तो देखो उसे बहुत ज़्यादा मिला है और वो अपनी पहली बाइट शिरू कर रही है ओ यार ये तो काफी अच्छा है काश मैं भी हेई तुम बहुत पुरी हो मुझे अभी भी भूक लग रही है तुम्हें पता है ना माफ करना जबानी की वज़े से मैं तुम्हें सुनने ही पा रही हे भागवान मैंने तो थोड़ा सही खाया है तो मैं थोड़ा खालू लगता है लिजिल ये ट्रीट अपने लिए ही रखना चाहते है मेर मुँ में पानी आ रहा है और हो गया खेर कापी मज़ा आया किसी के पास दूध है? किसी के पास दूध है? लाची लगी जो भी है, सबके साथ हमेशा सिर्फ अच्छा नहीं होता सॉल्टी चप्स पसंद है तो इसकी बरसाथ कर दो क्या तुम तैयार हो? वो, आम, ओ यार मैं इस बार खुश हूँ ये सारे चप्स मेरे लिए है ना मेरा मूड एक्दब बहुत अच्छा हो गया है और तुम्हें बस यहीं मिला है बहुत बुरा हुआ वाह, और चिप्स भी बहुत बड़े है और ये उतनी ही ज़्यादा स्वादिश्ट है क्या ये बार बीक्यू है? आ, आरान से खाओ बैला तुम्हें इतनी तेज तेज खाने को किसने बोला है? बहुत बहुत शुक्रिया मैं तो इसे मुश्किल से देख पा रही हूँ अच्छा, इसमें चिप्स भी है ये बलकुल क्रम्स जितने है पर मैं सारी खाने वाली हूँ बुरा तो नहीं है शुक्रिया मेरे पास ये है हाँ, जो भी है तुम्हें नूडल्स पसंद होंगे लेडीज यम, और इसके सीजनिंग पॉफेक्ट है तो हमें नूडल्स मिल रहे है वाउ, इतने सारी नूडल्स और ये एक दो बाइट्स में खतम हो जाएंगे क्या तुम भी वहीं सोच रहे हो, जो मैं सोच रहे हूँ है, किसी किसी को नूडल्स जादा पसंद होते है और अब सब खुश है ये कितने प्यारे है चलो बेखें, ये काम करता है या नहीं मुझे चॉपस्टेक्स अच्चे से इस्तमाल करनी होंगी अगर मैं इने पकड़ पाऊंगी तो ओपसीज, चलो भी शुक्रिया नियॉयोक चद, एक चॉपसिक्स से काम चल जाए ठीक है एक नूडल तो आया ये स्वादिश्ट है हे भगवान, वेजी, तुम सास लोगी कुछ लोगों को नूडल्स कुछ ज़ादा ही पसंद होते है और लिजी, उनमें से ही एक है तुम्हें ये चाहिए? कोई बात नहीं हे देखो, मज़ेदार है ना किसी आदमे को टेटी बियोस से खिरते हुए नहीं देखा हाँ, एक गामे बेर और ये में सिर्फ एक ही गामे बेर है पर मैं इसे कैसे खाऊंगी नहीं, अच्छी कोशिश थी पर ये मेरे लिए काफी है मुझे का में बेर जतने नहीं पसंद पर मैं इसे टाय कर सकती हूँ क्या सर से शुरू करूँ? बुरा नहीं है क्या ये चेरी फ्लेवर्ड है? मैंने जितना सोचा था ये उससे बहतर है काफी जूसी है क्या तुम ये पूरा खाने वाली हो? मैं देख भी नहीं सकती मुझे किसी चीज को पष्टावा नहीं है पर मुझे बड़ी ड्रेस पहननी चाहिए थी इसनी बहुत शुगर थी पर मुझे कुछ नमकीन खाना है अगला तुम दोनों अभी भी यहाँ हो? मैं तो भूल ही गया था अगला वाउ क्या तुम ने इतनी पॉपकॉन कभी देखे है? और इसमें बहुत सारा बटर भी होगा और मेरे तो दो बाइट्स के बराबर है अगर मैं थोड़ा सा ले लू अच्छी कोशिश थी पर अपनी तक रहू, प्लीज एक सोडा क्यों पीना जब तुम तीन पी सकते हो प्यास लगी है अरे वाँ ये क्यान तो बहुत ही बड़ा है और ये पाइट के साइस का है है क्या इसमें? दो सिप्स? मैंने पी भी लिया, देखो यहाँ थोड़ी मदद कर दोगी प्लीज और उठाओ, और मेरी तरफ जो काओ, ठीक है उठा रही हो वो, क्या ये अच्छा आइडिया है थोड़ी गास बन गई आसपास बाटरूम है मुझे सच में जाना है जब तक तुम वहाँ हो क्या? इसके बाद तो उसे वाश्रूम जाना ही होगा ओ, मैं गलत जगा चले गई थी ओ, कितना अच्छा लग रहा है दिलचस्प है ओ, हाँ, ये रहा तुमारा खाना हेई, हमें बर्गर्स खानी को मिले और इसमें कुछ अलग भी नहीं है इसमें तो बहुत चारी पाटीज है मेरी मुँमें अभी से पानी आ गया स्वादिश्ट, तुम्हारा इतना बड़ा और मेरा इतना छोटा क्यों है? मुझे भी बड़े जूसी बर्गर्स पसंद है तुम्हें बता है क्या मैं बेला जैसे स्वादिश्ट खानी की हगदार नहीं हूँ? मैं शेफ का बहुत-बहुत शुक्रिया करना चाहूंगी इस स्वादिश्ट बर्गर के लिए मैं इस ब्रेडे डिश्ट के लिए सच्चे दिल से खुश हूँ रुको, हांबर्गर अवाच्स तो होते ही नहीं है तुम अदास क्यों हो लिजी? शाद मेरी बर्गर की एक बाइक तुम्हें खुश कर दे? सच में बेला? क्या तुम भी वही सोच रही हूँ? जो मैं सोच रही हूँ? सबको हमेशा इसी तरह बर्गर्ज खाने चाहिए इनका स्वाद इस तरह बहुत अच्छा आता है हां बिल्कुल, मैं सहमत हूँ मैं इस तरह और भी खा सकती हूँ लेटिस इसका फिस बाद अच्छा है लगता है हम पूरा खा गए हां बिल्कुल, है ना? तुम भी आखरी वाइट का हिस दालो इसे को तु दोस्ते कहते है, है ना? चाय की खुश्बू बहुत अच्छी है तुम्हें और चाहिए? ये लो तुमसे मिलकर अच्छा लगा लड़कियो क्या हम वापिस आ गए? मैं अब तुमसे कभी नहीं लड़ूंगी क्या आपको भी स्मॉल वोर्सिस बिग फूट चालेंज करना है? अब क्या खा रहे है? बस उस पर फर्क पड़ता है है ना? इस वीडियो को अपनी दोस्तों के साथ चेर करें और उनको इटिंग कॉंटेस के लिए चालेंज करें